Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। My name is Neha Verma from Magnet Brains. So students, Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मीन्स केजी से क्लास ट्वेल्थ तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। यस स्टूडेंट्स, यहाँ से पढ़ाई करने का, यहाँ से वीडियो देखने का कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं कक्षा चार, यस class 4 का हिंदी, और इसमें आज हम पढ़ेंगे पार्ट छः। यस, पाँच और एक छः। और आज के हमारे पाठ का नाम है नाव बनाओ नाव बनाओ, नाव बनाओ नाव बनाओ। नाव क्या होती है स्टूडेंट्स? बोट, है ना। और पाठ का नाम है नाव बनाओ। चलो नाव बनाएं, नाव बनाएं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये है हमारी एक कविता जिसका नाम है नाव बनाओ नाव बनाओ। तो स्टूडेंट्स चलिए शुरू करते हैं पढ़ना कविता नाव बनाओ नाव बनाओ, और इसका मतलब भी हम समझते जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये जो कविता है वो लिखी है हरिकृष्ण दास गुप्त जी ने। ठीक है, ये कविता के रचयिता कौन है स्टूडेंट्स? हरिकृष्ण दास गुप्त। ठीक है, तो चलो देखते हैं ये जो रचयिता है इस कविता के द्वारा माध्यम से हमें क्या बताना चाह रहे हैं। यस, तो चलो, नाव बनाओ नाव बनाओ मतलब नाव बनाओ नाव बनाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। देखिए भैया कोई बोल रहा है, माने एक छोटा सा बच्चा है जो अपने भैया से बोल रहा है। क्या बोल रहा है वो? भैया नाव बनाओ नाव बनाओ, मतलब वो अपने भैया से बोल रहा है भैया जल्दी से नाव बनाओ मेरे लिए, आप जल्दी आ जाओ और मेरे लिए नाव बनाओ। स्टूडेंट्स, आपने क्या कभी नाव बनाई है कागज़ की? आप या तो जब हम छोटे थे ना स्टूडेंट्स, तो हम ज़रूर कागज़ की नाव बनाते थे, और जब बारिश आती थी, बारिश का पानी जहाँ भी इकट्ठा हो जाता था वहाँ पे नाव को तैराते थे, ऐसे चलाते थे, है ना। तो बच्चा भी अपने भैया से क्या बोल रहा है, भैया जल्दी आओ और मेरे लिए नाव बनाओ, नाव बनाओ नाव बनाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। वह देखो पानी आया है, है ना, माने बारिश का मौसम हो रहा है और बच्चा समझ गया है कि बारिश आने वाली है, पानी इकट्ठा हो जाएगा, इसलिए वो अपने भैया को बोल रहा है कि भैया जल्दी आओ मेरे लिए नाव बना दो। वह देखो पानी आया है, माने वह देखो पानी आ रहा है। घिर घिर कर बादल छाया है, माने आसमान पर पूरे बादल छा गए हैं। आपने देखा होगा ना, जब बारिश आने वाली होती है बहुत तेज, तो पूरे आसमान में काले बादल छा जाते हैं, है ना। तो वह देखो पानी आया है, घिर घिर कर बादल छाया है, माने पूरे आसमान में बादल छा गए हैं। सात समुंदर भर लाया है, माने बादलों में ऐसा लग रहा है पूरे सात समुंदर का पानी भर गया है, है ना। तो क्या बोल रहा है बच्चा, भैया देखो पानी आया है, पूरे आसमान में बादल छा गए हैं और ऐसा लग रहा है सात समुंदर का पानी बादलों में भर गया है। ठीक है, तुम रस का सागर भर लाओ, तुम भी रस का सागर भर लाओ। सागर माने बड़ा सा समुद्र, तो तुम रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, है ना। तो बच्चा बहुत मिन्नतें कर रहा है अपने बड़े भैया से कि भैया प्लीज़ जल्दी आओ, देखो बारिश आने वाली है और ऐसा लग रहा है बादल, पूरे आसमान में बादल छा गए हैं, ऐसा लग रहा है सात समुंदर का पानी बादलों में भर गया है, बारिश होने वाली है, जल्दी से आ जाओ और मेरे लिए नाव बना दो। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो आगे देखते हैं। पानी सचमुच खूब पड़ेगा। क्या बोल रहा है बच्चा? पानी सचमुच खूब पड़ेगा, माने खूब तेज बारिश होगी, लंबी चौड़ी गली भरेगा। माने जो जिस मोहल्ले में बच्चा रहता है वहां पे छोटी छोटी गलियां हैं, तो इतना पानी बरसेगा कि पूरी गलियां भर जाएंगी पानी से। ठीक है, पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा। माने इतना पानी गिरेगा, इतना पानी गिरेगा कि गलियां पानियों से भर जाएंगी। घर में भी ऐसा लगेगा मानो नदी आ गई है, माने गलियों में पानी भर जाएगा, घरों में पानी भर जाएगा, इतना पानी बरसेगा। ठीक है, ऐसे में तुम भी लहराओ, भैया मेरे जल्दी आओ। तो ऐसे में तुम जल्दी आ जाओ और मेरी नाव को लहराओ, पानी में नाव तैराओ, तो भैया मेरे जल्दी आ जाओ। ठीक है, गुल्लक भारी अपनी खोलो। अब बच्चे ने ये तो बोल दिया कि ऐसा हो रहा है, पानी गिर रहा है, बादल छाए हुए हैं, सात समुंदर का पानी भरा है बादलों में, और खूब पानी गिरेगा, गलियां भर जाएंगी, घरों में नदी आ जाएगी, है ना। तो तुम भी जल्दी आ जाओ और मेरे लिए नाव बनाओ। लेकिन अब नाव बनेगी कैसे? तो बच्चा क्या बोल रहा है, गुल्लक भारी अपनी खोलो। गुल्लक मालूम है ना, जिसमें हम पैसे जोड़ते हैं, मिट्टी की गुल्लक, कभी आ, टीन की गुल्लक। तो क्या बोल रहा है बच्चा, आपकी गुल्लक भारी है। गुल्लक भारी कब हो जाती है स्टूडेंट? जब वो भर जाती है पैसों से। तो गुल्लक भारी अपनी खोलो, मतलब आपकी गुल्लक तो बहुत भारी है भैया, तो आप अपनी गुल्लक खोल लो। हल्की मेरी नहीं टटोलो, और मेरी गुल्लक तो बहुत हल्की है, माने मेरी गुल्लक में तो पैसे नहीं हैं, तो इसलिए मेरी गुल्लक को नहीं टटोलो, माने नहीं छानो, नहीं देखो। ठीक है, तो बच्चा देखो क्या बोल रहा है कि भैया आपकी गुल्लक बहुत भारी है, मतलब उसमें बहुत सारे पैसे हैं, तो उसको खोल दो, अपनी गुल्लक खोल दो। और हल्की मेरी नहीं टटोलो, और मेरी गुल्लक तो बहुत हल्की सी है, तो उसको उसको मत छानो, उसकी तरफ मत देखो। पैसे नए नए ही रोलो, माने अब जब गुल्लक भारी है तो उसमें से नए नए पैसे निकालो। ठीक है, तो समझ में आया आपको बच्चे ने क्या बोला? बच्चा पहले पूरे बारिश के मौसम का चित्रण बता रहा है, खूब पानी बरसेगा, गलियां भर जाएंगी, घरों में नदी जैसी आ जाएगी, खूब पानी भरेगा, तो अब जल्दी से आके नाव बना दो। लेकिन नाव बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? कागज चाहिए पड़ेंगे। कागज कैसे बाजार से आएंगे? पैसों से। पैसे कहाँ से आएंगे? गुल्लक में से। तो बच्चा बोल रहा है भैया आपकी गुल्लक तो बहुत भारी है, उसमें बहुत पैसे हैं, उसमें से पैसे निकालो नए नए, और मेरी गुल्लक तो बहुत हल्की है, तो उसकी तरफ मत देखो, ठीक है। चलो अब आगे क्या हुआ? फिर बाजार लपक तुम लाओ, फिर तुम जल्दी से पैसे मिल गए, अब गुल्लक में से पैसे निकालो और बाजार जाओ और लपक कर, माने जल्दी, लपक कर माने जल्दी से तुम क्या लेके आओ, भैया मेरे जल्दी आओ, जल्दी से बाजार जाओ और जल्दी से क्या लेकर आओ, ले आओ कागज चमकीला, माने चमकीले से कागज लाओ, चमकीला एकदम चमकता हुआ कागज लाओ। लाल हरा या नीला पीला, माने कोई से भी रंग का लाओ, लाल ले आओ, हरा ले आओ, नीला ले आओ, पीला ले आओ, रंग बिरंगा खूब रंगीला, माने खूब रंग बिरंगे कागज ले आओ, चमकीले कागज ले आओ, जिससे मेरी नाव बना दो। कैंची चुटकी हाथ चलाओ, माने कैंची से जल्दी कागज काटो और जल्दी से हाथ चलाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, माने जल्दी से बाजार जाओ और जल्दी से रंग बिरंगे कागज लेके आओ, जल्दी से मेरी नाव बना दो, ठीक है। उसके बाद छप छप कर कूड़े से अड़ती, अब माने जब मेरी नाव बन जाएगी तो छप छप करके वो कूड़े से अड़ती, माने जब नाव चलती है तो पानी में कागज कूड़ा ऐसा कचरा जमा हुआ तो हो जाता है, तो नाव उन सब को हटाती हुई, उन सब से लड़ती हुई आगे बढ़ जाती है। तो छप छप कर कूड़े से लड़ती, कूड़ा माने कचरा, कूड़े से अड़ती, बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती, माने बूंदों से लड़ती, लहरों से लड़ती और मेरी नाव आगे बढ़ जाती। सबकी आंखों चढ़ती गढ़ती, माने सब ऐसे देखते हैं, अरे वाह, सबकी आंखें ऐसी चकाचौंध हो जाती हैं नाव को देखकर। तो ऐसी नाव आप मेरे लिए बनाओ जो कचरों से अड़े लेकिन वो रुके ना, बूंदों और लहरों से लड़ती हुई वो आगे बढ़े, सबकी आंखों को चढ़ती और गढ़ती, माने सब उसको देखकर ऐसे बिल्कुल देखते रहे कि कितनी बढ़िया नाव है। नाव तैरा मुझको हर्षाओ, माने पानी में मेरी नाव तैराओ और मुझको खुशी दो। हर्षाओ माने मुझे बहुत सारी खुशी मिलेगी जब मेरी रंग बिरंगी नाव पानी में तैरेगी। भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहते मेरे क्या बस का, मतलब भैया आप क्या कह रहे हैं, भैया का मन नहीं कर रहा, तो भैया क्या बोल रहे हो, वो क्या बोल रहे हैं, क्या कहते हैं, माने क्या कह रहे हो, मेरे क्या बस का, माने ये मेरे बस की बात नहीं है, माने मैं तुम्हारे लिए नाव नहीं बना सकता। ये किसने बोला? भैया ने बोला। क्यों? तब फिर यह किसके बस का? तो बच्चा क्या बोल रहा है, अरे क्यों, अगर आपके बस की बात नहीं है, अगर आप मेरे लिए नाव नहीं बना सकते तो कौन बनाएगा, किसके बस की है नाव बनाना।
खोट सभी है बस आलस का। मुझे समझ में आ गया भैया आप आलस कर रहे हो, आपसे सब बन जाएगा, लेकिन आप आलस के कारण मेरी नाव नहीं बनाना चाहते। देखो बच्चा समझ गया है ना। आलस छोड़ो सब कर पाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। माने आलस जल्दी से छोड़ दो तो आप सब कर लोगे, आप मेरे लिए रंग बिरंगी नाव बना दोगे, तो भैया मेरे जल्दी आओ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो थी ना मजेदार कविता नाव बनाओ नाव बनाओ। तो क्या देखा हमने इस कविता को आप अपने शब्दों में कैसे लिख सकते हैं। ये जो कविता है इसमें एक छोटा सा बच्चा अपने भैया से मिन्नतें कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है। क्या बोल रहा है? भैया मेरे जल्दी आओ, जल्दी आके मेरे लिए नाव बना दो, क्योंकि बारिश का मौसम है, बहुत तेज बारिश आने वाली है, पूरे आसमान में बादल छा गए हैं, है ना, और ऐसा लग रहा है सात समुंदरों का पानी बादलों में भर गया है, बहुत तेज पानी गिरेगा, है ना, तो आप जल्दी से मेरे लिए नाव बना दो। ऐसा पानी गिरेगा कि पूरी गलियां, घर के आसपास की गलियां भर जाएंगी, घरों में नदी जैसा लगने लगेगा, इतना पानी भर जाएगा, इसलिए आप मेरे लिए नाव बना दो। अब क्या करो, नाव बनाने के लिए पैसे चाहिए, क्योंकि पैसों से हम कागज खरीद के लाएंगे। तो आपकी जो भारी गुल्लक है, माने जिसमें बहुत सारे पैसे हैं, उसको खोलो, उसमें से नए नए पैसे निकालो और रंग बिरंगे चमकीले कागज लेके आओ, लाल, पीले, हरे, नीले, और मेरे लिए रंग बिरंगी सी नाव बना दो। लेकिन फिर अब भैया क्या बोल रहे हैं, भैया क्या बोल रहे हैं, नहीं मेरे बस का नहीं है। तो बच्चा क्या बोल रहा है, अरे आपके सब बस का है, बस आप आलस के कारण नहीं जा रहे हो, तो आलस छोड़ो और भैया मेरे जल्दी आओ, मेरे लिए मेरी नाव बना दो, ताकि मैं पानी में अपनी नाव को तैराऊं और बहुत खुश हो जाऊं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थी हमारी कविता नाव बनाओ नाव बनाओ। ये कौन सा पार्ट है स्टूडेंट्स? पार्ट छह। और इस कविता के रचयिता कौन है? हरिकृष्ण दास गुप्त। ओके स्टूडेंट्स, तो इस कविता का जो पूरा वर्णन है ये आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। राइट स्टूडेंट्स, ओके ओके। तो सबसे पहले कविता से, माने कविता में से ही प्रश्न पूछा गया है। क्या पूछा है सुनिए, क्या कहते हैं मेरे क्या बस का, ठीक है। तो ये कौन कहता है? बच्च भैया, बच्चा कहता है कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि आपके बस की बात नहीं है। जब भैया बोलते हैं ना मेरे बस की नहीं है नाव बनाना, तो बच्चा क्या बोल रहा है उससे रिलेटेड यहाँ पे प्रश्न उत्तर है। पहला प्रश्न क्या है स्टूडेंट्स, भैया ने क्या बहाना किया और क्यों किया। माने भैया ने क्या बहाना बनाया, माने क्यों वो अपने छोटे भाई के लिए नाव नहीं बनाना चाहते थे और क्यों नहीं बनाना चाहते थे, मतलब उन्होंने क्या बहाना किया। तो क्या उत्तर है स्टूडेंट्स, भैया ने कहा कि नाव बनाना उनके बस का काम नहीं है। क्या बोला भैया ने? नाव बनाना उनके बस का काम नहीं है।
दरअसल भैया आलस के कारण ऐसा बहाना कर रहे थे। तो भैया ने ऐसा क्यों बोला कि उनके बस का काम नहीं है? क्योंकि उनको आलस आ रहा था, तो वो आलस के कारण ऐसा बोल रहे थे कि नाव बनाना मेरे बस की बात नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये उत्तर आप लिख लीजिए। आगे चलिए, आगे देखते हैं। आगे प्रश्न है, बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती। ये किसके ऊपर बोला गया है? ये नाव के ऊपर बोला गया है कि बूंदों से, पानी की बूंदों से, लहरों से लड़ती हुई आगे बढ़ती है नाव, है ना। तो प्रश्न क्या है, कौन बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है? कौन बढ़ रही है? रंग बिरंगे कागजों से बनी नाव। ठीक है, वो असली नाव नहीं है। बच्चे का क्या, बच्चा क्या कल्पना कर रहा है कि वो रंग बिरंगे कागजों से नाव बनाएगा और उसकी नाव बूंदों से, लहरों से, कचरे से आगे बढ़ती जा रही है लड़ते हुए। ठीक है, तो क्या उत्तर है? रंग बिरंगे कागजों से बनी नाव बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। गुल्लक भारी अपनी खोलो, ये बच्चा बोल रहा है किससे? अपने बड़े भैया से। माने ये कुछ गुल्लक से रिलेटेड प्रश्न है। किसकी गुल्लक भारी है, किसकी गुल्लक हल्की है? तो ये हमने पढ़ा था पाठ में, भैया की गुल्लक भारी है, बच्चे की गुल्लक हल्की है। ठीक है, तो बच्चा क्या बोल रहा है? बच्चा अपने भैया से बोल रहा है, भैया आपकी गुल्लक भारी है, उसे खोलो और उसमें से नए नए पैसे निकालो, लेकिन मेरी गुल्लक को मत खकोलो क्योंकि मेरी गुल्लक तो हल्की है। ठीक है, तो किसकी गुल्लक भारी है? भैया की गुल्लक भारी है और बच्चे की गुल्लक बहुत हल्की है। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे प्रश्न देखते हैं। अब देखो नाव की कहानी क्या है, देखो एक बार फिर से कविता पढ़ो। ठीक है, ये आप लोगों से बोला जा रहा है, एक बार फिर से कविता पढ़ो। इस कविता में एक नाव के बनने और पानी में सफर करने की कहानी छिपी है। ठीक है, कविता में क्या है? कविता में नाव को कैसे बनाया जाए और वो पानी में कैसे सफर करेगी, इसकी पूरी कहानी बताई गई है। मान लो तुम ही वह नाव हो, मतलब आपको बोला जा रहा है कि आप ही वो नाव हो, आप नाव हो, अब अपनी कहानी सबको सुनाओ। ठीक है, आप नाव हो और आपको अब अपनी कहानी बतानी है। तो चलो शुरुआत आपकी मैडम कर देती हैं। क्या? मैं एक नाव, हाँ मैं कागज से बनी हूं। ठीक है, तो आप कहानी कैसे, आप ये कहानी अपने दोस्तों के सामने बोलो स्टूडेंट्स, अपने घर में बोलो, अपनी टीचर को सुनाओ। तो आप क्या बोलोगे? हाँ मैं एक नाव हूं जो मैं कागज से बनी हूं। ठीक है, मुझे एक लड़के ने बनाया, मुझे कागज से बनी हूं तो मैं अपने आप तो बन नहीं जाऊंगी, मुझे कौन बनाएगा? मुझे कोई एक लड़का बनाएगा, तो मैं एक नाव हूं। सो स्टूडेंट्स, जब आप कहानी सुनाओ तो आप एक अपने हाथ में एक कागज से बनी नाव भी ले सकते हैं, और हाँ आप रंग बिरंगी नाव ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक नाव हूं जो कागज से बनी हूं और मुझे एक लड़के ने बनाया है। उस लड़के का नाम मुझे तो नहीं पता, लेकिन आप नाव को क्या नाम पता हो सकता है, हो भी सकता है, ठीक है। उसके बाद आप कुछ भी कहानी बना सकते हो कि मुझे उस लड़के का नाम नहीं पता, या उस लड़के का नाम सोहन है जिसने मुझे बनाया, उसने मुझे मुझे बहुत प्यार से बनाया और वो जब मैं बन गई तो मुझे देखकर वो बहुत खुश हो गया, है ना। और उसने सोचा और वो बारिश का इंतजार करने लगा। उसने क्या सोचा, जैसे ही बारिश गिरेगी, पानी जब इकट्ठा हो जाएगा तो वो मुझे तैराएगा। उसके बाद पानी गिरा और वो मुझे तैराने लगा, लेकिन बहुत तेज बारिश होने लगी और मैं पिघलने लगी, गलने लगी, क्योंकि मैं तो कागज से बनी थी। उसके बाद उसने मुझे उठा लिया, मुझे पंखे के नीचे सुखाया और आने वाली बारिश के लिए मुझे फिर से तैयार कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो ऐसी कुछ कहानी आप आ, सोच के अपनी कक्षा में सुना सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े आप। यस, आहा बारिश, ठीक है। तुमने बरसात पर पहले भी कभी कोई कविता या लोकगीत सुना होगा, उसे नीचे दी गई जगह में लिखो। तो स्टूडेंट्स, बरसात पे कई कविताएं हैं, तो मैडम ने आपको कुछ कविताओं के नाम बताए हैं, वो आप अपनी वो आप उनको याद करके अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। क्या क्या नाम है? नीम की छां, धूप के संग चली, पकड़े बा, नह उलीचे, सागर से अंबर, रवि का स्पर्श, सात कुन मुनाई, भरी आलस, रश्मि ललाम, सूरज का प्रणाम। तो ये कुछ बरसात के ऊपर कविताएं हैं स्टूडेंट्स। इतनी सारी ना लिखनी हो आपको, इनमें से दो तीन चार जितनी भी लिखनी है आप उनके नाम लिख सकते हैं। ओके, चलो आगे प्रश्न देखते हैं। यस, इस कविता को पढ़ते समय तुम्हारे मन में कोई चित्र आए होंगे। तो स्टूडेंट्स, जब आप कविता पढ़ रहे हो, जब हम कुछ भी पढ़ते हैं तो हम उसकी कल्पना करने लगते हैं ना, हम इमेजिन करने लगते हैं। तो कविता पढ़ते समय आपके दिमाग में आप कुछ चित्र बना होगा, उनके बारे में बताओ या उनका चित्र बनाओ, ठीक है। तो ये आपको खुद करना है। इस कविता को पढ़ते समय मेरे मन में जो चित्र आए हैं उनका वर्णन इस प्रकार है, ठीक है। तो मैडम को पढ़ते समय क्या विचार आए? बारिश हो रही है, ये हमने देखा कि बारिश का मौसम है। बच्चे रंग बिरंगे कागजों से नाव बनाने में व्यस्त हैं, माने बच्चे रंग बिरंगे कागजों से नाव बनाने में लगे हुए हैं। जैसे ही कोई बच्चा नाव बना लेता है, दौड़ पड़ता है उसे पानी में छोड़ने के लिए। पानी की लहरों के साथ नाव आगे बढ़ती जाती है और बच्चा ठठाकर हंसता रहता है, ठीक है। तो ऐसा चित्र हमारे मन में आया कि बारिश हो रही है और या फिर कुछ बच्चे मिलके रंग बिरंगे कागजों से नाव बना रहे हैं और वो इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही बारिश गिरे और हम अपनी नाव तैराए पानी में। और जैसे ही एक बच्चे की नाव बन जाती है वो तुरंत भागता है और अपनी नाव पानी में तैराने लगता है और फिर जब नाव तैरती है तो वो बहुत खुश होता है, है ना स्टूडेंट्स। तो ऐसा आपको चित्र दूसरों को सुना सकते हैं और अपनी कॉपी में ऐसा चित्र बना भी सकते हैं, है ना। जैसे कि बारिश हो रही है, ठीक है, कुछ आप बच्चे बना देंगे, यहाँ पानी है और कुछ बच्चे नाव बनाने में लगे हुए हैं, ठीक है। तो ऐसा आप चित्र अपनी किताब या अपनी कॉपी में बना सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, पानी सचमुच खूब पड़ेगा, ये जो पंक्ति है ये आपकी कविता में से ली गई है कि पानी सचमुच खूब पड़ेगा, माने खूब पानी गिरेगा, खूब बरसात होगी। तो सचमुच का इस्तेमाल करते हुए तुम भी दो वाक्य बनाओ। सचमुच माने सच्ची में, है ना। तो सचमुच का इस्तेमाल करते हुए हमें दो वाक्य बनाने हैं। तो पहला वाक्य चलिए बना लेते हैं, सचमुच वह बहुत अच्छा लड़का है। तो पहला वाक्य क्या हो जाएगा? सचमुच माने सच्ची में वो बहुत अच्छा लड़का है। सचमुच वह बहुत अच्छा लड़का है, ठीक है। सचमुच वह बहुत अच्छा लड़का है, ठीक है। दूसरा वाक्य आप क्या बोल सकते हो सचमुच का? सचमुच मैं डर गई, ठीक है। सचमुच मैं डर गई माने सच्ची में मैं डर गई। सचमुच मैं डर गई, ठीक है। तो ऐसे दो कोई भी वाक्य आप सचमुच से बना सकते हैं, ठीक है। तो हमने कौन से दो वाक्य बनाए हैं? सचमुच वह लड़का बहुत अच्छा है, सचमुच वह बहुत अच्छा लड़का है, सचमुच मैं डर गई, ठीक है। तो ऐसे दो वाक्य आप भी बना के लिख लीजिए, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। यस, घिर घिर कर बादल लाया है, सात समुंदर भर लाया है, माने घिर घिर कर बादल छाया है। माने बच्चा बता रहा है अपने बड़े भैया को कि आसमान में बादल छा गए हैं और ऐसा लग रहा है कि बादलों में सात समुंदर का पानी भर गया है, है ना। यही था ना इसका मतलब। तो क्या प्रश्न है? पता करो सात समुंदर कौन कौन से होंगे जिनसे बादल पानी भरकर लाया है। तो यहां हमको सात समुंदर के नाम लिखने हैं स्टूडेंट्स। तो सात समुंदर के नाम इस प्रकार है। सात समुंदरों के नाम है प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, उत्तरी ध्रुव महासागर, दक्षिणी ध्रुव महासागर, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी, ठीक है। तो ये हमारे सात महासागर हैं, ठीक है, ओके। तो इनके नाम आप अच्छे से याद कर लीजिए और अपनी कॉपी में लिख लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं।
सात समुद्र, ठीक है, क्या सचमुच बारिश के बादल समुद्र से पानी लाते हैं? है ना, ये बड़ा सोचने वाला प्रश्न है स्टूडेंट्स। वे इतना सारा पानी कैसे लाते होंगे? आपस में बातचीत करके पता करो। तुम किसी बड़े की मदद या किताब की मदद भी ले सकते हो। तो स्टूडेंट्स देखिए, क्या क्या पूछा जा रहा है कि जो बादल है क्या वो सचमुच में उनमें समुद्र का पानी होता है? तो हाँ स्टूडेंट्स, बादलों में समुद्र का पानी होता है। अब प्रश्न है कैसे होता है? तो स्टूडेंट्स देखो, बादल बनते कैसे हैं, सबसे पहले तो ये प्रश्न है। नदियों में, तालाबों में, समुद्र में ये जो पानी होता है, तो जब गर्मी के समय क्या होता है, सूरज की किरणें इनके पानी पे पड़ती हैं और जब गरम गरम पानी पड़ता है तो समुद्र का पानी हो, चाहे नदी का पानी हो, चाहे तालाबों का पानी हो, वो भाप बन के ऊपर जाने लगता है, है ना। कभी आपने देखा घर में पानी उबलता है तो भाप बन के आप उसके ऊपर एक प्लेट ढक दो, थोड़ी देर बाद आप प्लेट हटाओगे तो प्लेट में कुछ ऐसी भाप दिखेगी आपको। तो जब सूरज की किरणें इन पर पड़ती हैं तो समुद्र का पानी, नदी का पानी भाप बन के ऊपर जाता है और वो एकदम ऊपर चला जाता है आसमान में। और आसमान में क्या होता है, वो ठंडा होके, जब वो ठंडा हो जाता है तो वो पानी की बूंदों में परिवर्तित हो जाता है और ये पानी की बूंदें इकट्ठी हो जाती हैं और जब ये बहुत ज्यादा भारी हो जाती हैं तो इनमें से बरसात होने लगती है। ओके स्टूडेंट्स, तो यही कारण है कि वाकई में समुद्र का पानी बादलों में होता है। ठीक है, तो हाँ, क्या उत्तर लिख सकते हो आप? हाँ, सचमुच बारिश के बादल समुद्र से पानी लाते हैं। दरअसल समुद्र का पानी सूर्य की रोशनी में भाप बनकर आकाश में चला जाता है। ठीक है, यही भाप ठंडी होकर पानी की बूंदों के रूप में धरती पर गिरती है, जिसे बारिश कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो उत्तर मिल गया आपको कि हाँ, बादलों में ही समुद्र का पानी होता है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। तरह तरह की नाव, तुम कागज से कितनी तरह की नाव बना सकते हो, ये आपके ऊपर है। बनाकर कक्षा में दिखाओ, उनमें से किसी एक के बारे में लिखकर बताओ कि तुमने यह कैसी बनाई। तो अलग-अलग तरह के की नाव है ना, कुछ बड़ी, कुछ नई, कुछ अलग तरह की, की नाव बनाइए, कक्षा में सबको दिखाइए और किसी एक नाव का विवरण कि बताओ कि ये आपने कैसे बनाई है। ठीक है, तो ये आप कर लेंगे बहुत अच्छे से। चलिए स्टूडेंट्स, उसके बाद आगे हम प्रश्न देखते हैं। बरसात के दिनों में अक्सर घरों के दरवाजे और खिड़कियों में, खिड़कियों से पानी की बौछार आ जाती है। ठीक है, कभी-कभी छत से पानी टपकता है, सीलन भी आ जाती है। सीलन क्या होती है? बारिश के कारण ना पानी धीरे-धीरे दीवारों में घुसने लगता है और सीलन ऐसे गीला-गीला से दीवारें होने लगती हैं, तो उन्हें हम बोलते हैं सीलन।
ऐसी स्थितियों में निपटने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या किया जाता है? ठीक है, तो सबके घरों में क्या किया जाता है? दरवाजे और खिड़कियों से पानी की बौछार ना आए इसके लिए हम उनके ऊपर शेड लगाते हैं, ऐसा शेड लगाते हैं ताकि पानी अंदर ना आए। छत से पानी टपकना बंद करने के लिए हम छत की मरम्मत करवाते हैं ताकि उसको और अच्छे से सीमेंट वगैरह करवा देते हैं ताकि पानी ना टपके। सीलन से बचने के लिए हम दीवारों पर प्लास्टिक पेंट लगवाते हैं, ठीक है, प्लास्टिक का पेंट, प्लास्टिक की पुताई करवा देते हैं ताकि दीवारों पे सीलन ना आए। ओके स्टूडेंट्स, तो सबके घरों में यही उपाय किए जाते हैं। आगे देखो, बारिश के मौसम में गलियां और सड़कों पर भी पानी भर जाता है। बिल्कुल, तुम्हारे मोहल्ले और घर के आसपास बारिश आने पर क्या-क्या होता है बताओ। देखो, जब हमारे घर में, हमारे मोहल्ले में पानी गिरता है तो क्या होता है? कभी-कभी जब मूसलाधार बारिश, मूसलाधार बारिश माने बहुत तेज बारिश, तो मूसलाधार बारिश होती है तो मोहल्ले और घर के आसपास पानी भर जाता है, बिल्कुल भरता है। बाहर जाने में परेशानी होती है, गाड़ियां पानी में फंस जाती हैं। तो सबके घरों में यही होता है, जब बहुत तेज पानी गिरता है तो रोडों पर पानी भर जाता है, गड्ढों में पानी भर जाता है, तो हमें घर से निकलने में बहुत परेशानी होती है, कार गाड़ियां सब पानी में फंस जाती हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़े। अब ये देखिए, काम वाले शब्द, ठीक है। पिछले साल rimjhim में तुमने पढ़ा था कि बनाना काम वाला शब्द होता है, जैसे खाना बनाना, सीता खाना बना रही है, है ना, रामू पढ़ाई कर रहा है, ठीक है। तो किसी भी काम के करने को क्रिया कहते हैं। कोई भी काम करना, पढ़ना, लिखना, सोना, खाना, कूदना, है ना, बातें करना, ये सब होता है काम करना, ठीक है, और इसे हम बोलते हैं क्रिया, ठीक है। तो काम करने वाले शब्दों को क्रिया कहते हैं। कोई भी काम कर रहा है, जैसे कुछ भी कर रहे हो आप, आप नृत्य कर रहे हो, आप गाना गा रहे हो, आप कूद रहे हो, आप नहा रहे हो, आप सो रहे हो, ये सारे शब्द कहलाते हैं क्रिया। किसी भी काम के करने के शब्द को हम कहते हैं क्रिया। ओके, क्या कहते हैं? क्रिया। इस कविता में ढेर सारी क्रियाएं या काम वाले शब्द आए हैं, ठीक है, उन्हें छांटो और नीचे लिखो। तो हमने कविता में से छांटकर कुछ क्रिया वाले शब्द लिखे हैं, जैसे लाना, जैसे बच्चा बोलता है रंग बिरंगे कागज लाना, छोड़ना, भरना, है ना, लाना माने कोई भी चीज लाना, छोड़ना, भरना, लहराना, ये सब काम है स्टूडेंट्स। खोलना, चलना, छाना, आना, ये सारी क्रियाएं हैं, माने ये सारे काम वाले शब्द हैं, ठीक है। आप और भी बहुत सारे शब्द कविता में से छांट सकते हो, ठीक है।
आगे प्रश्न क्या है? तुमने जो क्रियाएं छाटी हैं, माने जो शब्द हमने छाटे हैं वर्णमाला के हिसाब से उनके आगे एक दो तीन आदि लिखकर उन्हें क्रम से लगाओ। ठीक है, अब शब्द तो हमने यहाँ पे छाट लिए। वर्णमाला कैसे होती है? अ आ इ ई, क ख ग घ ङ छ छ ज झ इ ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ भ भ म, य र ल व श स ह श त्र ज्ञ, ये वर्णमाला होती है। ठीक है, तो हमें शब्द को वर्णमाला के हिसाब से क्रम वाइज लिखना है। तो सबसे पहले देखो, या तो ल लिखा है तो ल तो सबसे पहले आता नहीं है, छ भी नहीं आता, तो हम वर्णमाला के हिसाब से सबसे पहले आना चाहिए अ से आम, तो ये नंबर वन हो गया। अ क नहीं है, ख हो गया, च हो गया, छ हो गया, क्योंकि देखो क ख अ तो स्वर हो गया, ठीक है, क नहीं है ख, क ख ग घ अंग, च छ ज झ इ ट ठ ड, फिर छ के बाद फिर छ, च छ ज झ इ ट ठ ड ढ अण, त थ द ध न, प फ ब भ, म य र ल ल। ठीक है, तो हमने पूरे वर्णमाला के हिसाब से शब्दों को छांट लिया और उनमें एक दो तीन ऐसे क्रमांक डाल दिए। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको क्या हो जाएगा, आपकी वर्णमाला भी आपको रिवाइज हो जाएगी, है ना। कुछ बच्चे भूले तो नहीं क ख ग घ, है ना। अगर भूल गए हैं तो एक बार आप जरूर magnet brains की प्लेलिस्ट में जाइए और सीनियर किंडरगार्टन या जूनियर किंडरगार्टन में जाकर आप वर्णमाला पढ़ सकते हो, फिर से एक बार रिवाइज कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा अभ्यास। कौन से पार्ट का? नाव बनाओ नाव बनाओ। तो इस पूरे पार्ट का अभ्यास मिल जाएगा आपको magnet brains की वेबसाइट पर। गूगल करो www.magnetbrains.com, ये पेज ओपन होगा स्टूडेंट्स। इसमें class 4 पे क्लिक करिए, class 4 पे क्लिक करेंगे, class 4 के सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे। इसमें हिंदी, हिंदी बुक जो है यहाँ पे क्लिक करिए तो यहाँ पे आपको सारे पार्ट मिल जाएंगे पार्ट 1 से। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब कुछ आपको मिलता है magnet brains पर। यहाँ पर और क्या मिलता है, यहाँ पे आपको किंडरगार्टन से क्लास 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। तो बस और कहीं जाने की जरूरत ही क्या है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये था हमारा पाठ नाव बनाओ नाव बनाओ और इसका अभ्यास। Next Video में हम मिलेंगे नए पाठ के साथ। Till then bye bye, take care.